नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबों का एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel Ramgarh Educare में। साथियों, जैसा कि आपको पहले से ही पता है, तेरह मई को jharkhand B.Ed entrance 2023 exam होने वाला था दोस्तों, और नोटिफिकेशन में पहले बताया गया था कि जो एग्ज़ाम डेट है उससे चार दिन पहले एडमिट कार्ड रिलीज़ कर दिया जाएगा। लेकिन दोस्तों खुशखबरी यह है कि आपका जो एडमिट कार्ड है आज ही रिलीज़ कर दिया गया है। आप काफ़ी आसानी से अपना जो एडमिट कार्ड है Jharkhand combined entrance competitive examination board के ऑफिशियल साइट से डाउनलोड कर सकते हैं। कैसे आपको अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड करना है, सारी चीज़ें मैं स्टेप वाइज स्टेप आपको बताने वाला हूं, तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिए साथियों। और सबसे पहले आपको अपडेट नोटिफिकेशन सभी चीज़ें आपको यहाँ पर दी जाती हैं jharkhand B.Ed से रिलेटेड। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए होंगे तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। जैसा कि यहाँ पर देख सकते हैं, एक एडमिट कार्ड डाउनलोड, अ, किया गया है और नाम वगैरह तो यहाँ पर देख ही सकते हैं, एग्ज़ाम डेट यहाँ पर और डेट कहाँ पर है, सीटिंग जो है, अ, ग्यारह से बारह, एग्ज़ाम टाइम, सेंटर वगैरह सारी चीज़ें यहाँ पर आप देख सकते हैं। ठीक है, तो कैसे डाउनलोड करना है वो मैं दिखाता हूँ। बहुत ज़्यादा तो आपको यहाँ पर बोर नहीं करने वाला हूँ। नीचे आपको सेंटर दिखेगा, जहाँ पर भी आपको सेंटर दिया गया है, ठीक है, एग्ज़ाम सेंटर। तो जितने भी चीज़ें हैं एग्ज़ाम हॉल में किन बातों का ध्यान रखना है, क्या-क्या चीज़ें लेके जानी है, सारी चीज़ें तो मैं आप लोगों को बताऊंगा। सबसे पहले आपको दिखाता हूं दोस्तों, आप एडमिट कार्ड अपना फ़िलहाल अपने फ़ोन से डाउनलोड कैसे करने वाले हैं। तो चलिए, तो बहुत ही आसान स्टेप्स हैं, बहुत सारे साथियों को पता भी होगा जो पहले से यूज़ कर रहे हैं इस साइट को। तो गूगल पे आइएगा, ये साइट है, इसको सर्च कीजिएगा तो देखिए यहाँ पर नीचे आपका J C E C E B board का ऑफिशियल साइट मिल जाएगा, यहाँ पर क्लिक कीजिएगा साथियों। तो ऑफिशियल साइट खोल करके इस तरह से आता है। यहाँ से आपने फॉर्म भी फिल करा था। अभी जब तक आपका एडमिशन नहीं होता है, काउंसलिंग वगैरह चलता रहेगा, तो सारी जो काम होंगी आपकी यहीं पे होते रहेंगी। ठीक है, तो आप लोग यहाँ पर कंफ्यूज कर सकते हैं। यहाँ पर रिजल्ट एडमिट कार्ड एक ऑप्शन देता है, लेकिन यहाँ पर एडमिट कार्ड अभी तक यहाँ पर अपडेट नहीं किया गया है, तो यहाँ से अभी आप डाउनलोड नहीं कर पाएंगे, यहाँ पर शो नहीं होगा। जैसे यहाँ पर क्लिक करेंगे तो बीएड आपका शो होगा, बीएड का, लेकिन अभी देखिए यहाँ पर अपडेट नहीं किया गया है। तो आपको करना क्या है, कहाँ से डाउनलोड करना है वो देखिए दोस्तों। चलिए होम पेज से ही आपको नीचे स्क्रॉल करते हुए आना है। स्क्रॉल करते हुए नीचे आएंगे, जहाँ से आपने फॉर्म फिल करा था वहीं उसी लिंक पे आपको क्लिक करना है। Online form BEd combined entrance competitive examination 2023 पे क्लिक कर देना है आपको। उसके बाद में नीचे स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर जो आपका डेट वगैरह है वो सारी चीज़ें तो शो होती हैं। मैंने लैंडस्केप मोड में रखा है इसलिए ऐसे आपको दिख रहा है, आप जैसे फ़ोन को रखेंगे वैसा दिखेगा। तो ज़्यादा कुछ नहीं करना है दोस्तों, आपको यहाँ पर अप्लीसेंट लॉगिन पे लॉगिन करना है। अभी बहुत सारे साथी जो हैं अपना, अ, आईडी वगैरह भूल गए होंगे, तो वो आप लोग पासवर्ड री, अ, पासवर्ड भूल गए होंगे तो फॉरगेट पासवर्ड का यहाँ पर ऑप्शन है, फॉरगेट पासवर्ड करके भी आप ठीक है, फिर से रीसेट कर सकते हैं अगर भूल गए हैं पासवर्ड तो। तो यहाँ पर सिंपली आपको कुछ नहीं करना है, आपका जो रजिस्ट्रेशन नंबर है दोस्तों, रजिस्ट्रेशन नंबर को यहाँ पर एंटर कीजिएगा और यहाँ पर अपना जो भी पासवर्ड रखे हुए हैं पासवर्ड को एंटर कीजिएगा और कैप्चा कोड सही से यहाँ पर भरिएगा दोस्तों रिफ्रेश करके। उसके बाद यहाँ पर कुछ नहीं करना, आपको लॉगिन कीजिएगा। लॉगिन करेंगे तो प्रिंट एडमिट कार्ड या प्रिंट आपका एप्लीकेशन फॉर्म का भी ऑप्शन देगा। तो उसके बाद प्रिंट ऑप्शन पे क्लिक करना है, जिधर भी दिखाई देगा प्रिंट ऑप्शन, और उसके बाद में प्रिंट से आप सेव कर लीजिएगा। <coughs> सेव करने का ऑप्शन दे देगा, सेव कर लीजिएगा। आप अपने गूगल ड्राइव फाइल जहां भी आपको सेव करना है पीडीएफ फाइल अपने एडमिट कार्ड का, तो काफ़ी आसानी से आप कर सकते हैं। फ़िलहाल मेरे पास अभी किसी का रजिस्ट्रेशन नंबर नहीं है, इसीलिए मैं यहाँ पर आ, आ, आपको शो नहीं कर सकता। एक रजिस्ट्रेशन नंबर था तो वो एडमिट कार्ड मैंने आपको दिखाया, ठीक है। एक बार एडमिट कार्ड यहाँ से डाउनलोड होने के बाद दोबारा नहीं लेता है। तो यहाँ पर आप लोग आसानी से आइए और जो जो स्टेप्स आपको बताए गए हैं आराम से कीजिए। किसी भी तरह का प्रॉब्लम होता है, समस्या होता है तो आप लोग कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं दोस्तों। और मिलते हैं अगले अपडेट में। धन्यवाद दोस्तों, जोहार।